बढ़े हुए यूरिक एसिड की समस्या से छुटकारा पाना है तो आप इन तीन तरीकों से इन पत्तियों का सेवन करना आज से ही शुरू कर दीजिएगा। बिना दवा के पेशाब के रास्ते यूरिक एसिड आपके शरीर से बाहर निकल जाएगा और रोड के किनारे मिलने वाले इस पौधे की ये पत्तियां डॉक्टर के होने वाले काफी खर्चे से आपको बचा सकती हैं और यूरिक एसिड को तेजी से घटा सकती हैं। और ये जो पत्तियां होती हैं इतनी ज्यादा गुणकारी होती हैं कि आयुर्वेद में इन्हें सर्व रोग निवारणी के नाम से भी जानते हैं और इसमें इतने अधिक गुण होते हैं कि कई रोगों के इलाज में भी काम आते हैं। इसको भारत में जो पत्तियां हैं, इसकी जो पत्तियों का जो पेड़ होता है, इसको भारत में गांव का दवा खाना के नाम से भी हम जानते हैं। और ये जो पत्तियां होती हैं किसी भी रोग में रामबाण इलाज की तरह काम करती हैं। और अमेरिका में इस पौधे की जो, जो पौधा होता है इसको चमत्कारी वृक्ष के नाम से जानते हैं। और ये पत्तियां इतनी ज्यादा प्रभावी होती हैं कि यूरिक एसिड को ही नहीं, शरीर की कई बीमारियों को, कई समस्याओं को दूर करने का काम करती हैं। तो चलिए जानते हैं कि यूरिक एसिड के लेवल को कम करने के लिए इन पत्तियों से प्रभावी नुस्खा हमें कैसे बनाना है, उसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो आज की जो वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज इस वीडियो के माध्यम से आप बहुत कुछ नया सीखने वाले हैं, तो प्लीज वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें। और वीडियो में बताई गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को एक लाइक दें, एक कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिएगा बिना देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को बिना ब्रेक के शुरू करते हैं। बेसिकली क्या है कि यूरिक एसिड बढ़ने पर हमारे शरीर में दर्द और सूजन के अलावा जो समस्या है तो चलने फिरने में भी काफी ज्यादा समस्या होने लगती है। और इस यूरिक एसिड की समस्या में आयुर्वेदिक उपचार बहुत ही ज्यादा काम आते हैं। और हमारे शरीर में यूरिक एसिड के हाई लेवल को हाइपर यूरिसीमिया के नाम से जानते हैं। और इसकी वजह से आपको अर्थराइटिस की समस्या, किडनी रोगों की समस्या और जोड़ों में दर्द की जो समस्या होने की जो संभावना है वो काफी ज्यादा हो जाती है। और हमारे शरीर में जो यूरिक एसिड को आयुर्वेदिक उपचार के द्वारा बहुत जल्दी कम किया जा सकता है। इन्हें आपको रोजाना से अपनाने की जरूरत है और इस समस्या से काफी हद तक राहत पा सकते हैं।
और जो यूरिक एसिड की समस्या से निजात पाने के लिए जो नीम की पत्तियां होती हैं ये काफी ज्यादा फायदेमंद होती हैं। आज हम नीम की पत्तियों के फायदे के बारे में ही बात करने वाले हैं, जो कि यूरिक एसिड को बहुत जल्दी कम कर देती हैं। दरअसल नीम की पत्तियों में जो गुण होता है ब्लड को प्योरीफाई करने का गुण होता है और जिसकी वजह से ये धीरे-धीरे यूरिक एसिड के लेवल को भी कम करने में काफी ज्यादा मददगार होते हैं। और यूरिक एसिड हड्डियों के बीच में क्रिस्टल के रूप में जमना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से आपको ऐंठन की समस्या, जोड़ों में दर्द की समस्या, जोड़ों में सूजन की समस्या भी होने लगती है। और साथ ही साथ यूरिक एसिड का जो खराब असर है वो हमारी किडनी पर भी पड़ने लगता है, जिसकी वजह से हमारी किडनी भी खराब होने की संभावना बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ऐसे में इसको कंट्रोल करना बेहद जरूरी होता है। यदि हम बात करें कि यदि आपका यूरिक एसिड बढ़ गया है तो आप फलों में क्या-क्या चीज खा सकते हैं। इसमें आप खरबूजा है, तरबूजा है, चेरी है, स्ट्रॉबेरी है और नींबू है, संतरा इत्यादि का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिन चीजों में फ्रक्टोज अधिक मात्रा में होती है उन फलों को आपको इस्तेमाल नहीं करना है। नेक्स्ट, यदि हम सब्जी के बारे में अगर बात करें, आप कौन-कौन सी सब्जी का आपको इस्तेमाल करना है। आप खीरा है, टमाटर है, प्याज है, लहसुन है, ब्रोकली है, मशरूम है और आपका जो कद्दू है, परवल की सब्जी है, आप इन सब्जी को ज्यादा से ज्यादा मात्रा में इस्तेमाल करें। आपको क्या नहीं खाना है ये भी आपको ध्यान रखने की जरूरत है। हाई प्रोटीन की जो डाइट है उसको आपको नहीं लेना है। मांस मछली है, शराब बियर इत्यादि है, सोडा वाटर है या फिर स्पोर्ट ड्रिंक्स हैं, आपको उनका इस्तेमाल नहीं करना है। रिफाइंड ग्रेन्स मैदा है जैसे कि, या मैदा से बनी जो चीजें हैं उनका आपको इस्तेमाल नहीं करना है। अधिक मात्रा में नमक और मसालेदार चीजों का इस्तेमाल भी आपको नहीं करना है यदि आपके शरीर में यूरिक एसिड का लेवल बढ़ा हुआ है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो यूरिक एसिड की समस्या है आजकल बहुत तेजी से बढ़ रही है और कम उम्र के लोगों को भी अपनी चपेट में ले रही है। और इसके पीछे आपकी खराब लाइफ स्टाइल और अनहेल्दी खान-पान की जो आदत है वो अहम भूमिका निभाती है। तो अब हम जानते हैं कि सबसे पहले कि आखिर ये यूरिक एसिड होता क्या है। बेसिकली यूरिक एसिड जो होता है ये हमारे ब्लड में पाया जाने वाला एक तरह का वेस्ट प्रोडक्ट होता है, जो कि हमारे शरीर में प्यूरिन नामक कंपाउंड के टूटने से बनता है। और आमतौर पर हमारी जो किडनी होती है वो यूरिक एसिड को फिल्टर करके पेशाब के रास्ते बाहर निकालने का काम करती हैं। लेकिन जब हमारे शरीर में यूरिक एसिड का जो लेवल है वो बढ़ना शुरू हो जाता है तो हमारी किडनी उसे सही से फिल्टर नहीं कर पाती है और यह हमारे शरीर में ही पड़ा रहता है और शरीर के विभिन्न हिस्सों और अंगों को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देता है।
छोटे-छोटे जॉइंट में जमा होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में काफी ज्यादा समस्याएं आने लगती हैं। आपको चलने फिरने में दिक्कत हो सकती है, सूजन की समस्या आ जाती है और जोड़ों को मूव करने में भी काफी ज्यादा समस्याएं आने लगती हैं। अब हम बात करें कि यूरिक एसिड बढ़ने के कौन-कौन से रिस्क फैक्टर होते हैं या फिर इनके बढ़ने के क्या-क्या कारण होते हैं। जिससे कि मुख्य रूप से हम बात करें कि आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या आपको रहती है या आपको डायबिटीज की समस्या रहती है, आप बहुत ज़्यादा मोटापे के शिकार हैं, या फिर कहें कि आपको मेटाबॉलिक कोई डिसऑर्डर है, मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है या मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, या फिर आपको कोई किडनी की समस्या है, आप बहुत ज़्यादा शराब, बियर इत्यादि का इस्तेमाल आप करते हैं, आप इम्यून सिस्टम को खराब करने वाली दवाइयों का इस्तेमाल आप कर रहे हैं, आप ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन कर रहे हैं जिसमें प्यूरिन अधिक मात्रा में पाया जाता है, जैसे कि लाल मीट है, मांस है, लीवर है, किडनी है, सी फूड है, मछली इत्यादि आप अधिक मात्रा में सेवन करते रहते हैं। हाई प्रोटीन रिच फूड काफी लंबे समय तक आप खा रहे हैं तो आपको यूरिक एसिड बढ़ने की संभावना काफी ज्यादा हो जाती है। अब हम बात करें कि यूरिक एसिड का जो लेवल है उसको हम कैसे पता करें। बेसिकली क्या है कि यूरिक एसिड के लेवल को ब्लड टेस्ट के द्वारा या यूरिन टेस्ट के द्वारा लेबोरेटरी में आसानी से चेक किया जा सकता है। अब हम बात करें कि यूरिक एसिड के लेवल को नेचुरल तरीके से हम कैसे रोक सकते हैं, क्योंकि नेचुरल तरीके के द्वारा ही इसे आसानी से रोका जा सकता है। इसके लिए आपको अपनी लाइफ में थोड़ा बदलाव करने की जरूरत है, हेल्दी डाइट आपको लेने की जरूरत है, अपने वजन को बढ़ने नहीं देना है, कुछ दवाएं जो नुकसानदायक होती हैं आपको उनका परहेज रखना है और कुछ आयुर्वेदिक घरेलू नुस्खों को आपको इस्तेमाल करना है जो कि आपके यूरिक एसिड के लेवल को काफी हद तक कम कर सकती हैं। आप नीम की इन पत्तियों में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं जो कि यूरिक एसिड में होने वाली जो सूजन है, जोड़ों में दर्द की समस्या है, उसको कम करने में ये काफी ज्यादा मददगार होती हैं। और नीम की पत्तियों का सेवन करने से आप नेचुरल तरीके से अपने शरीर के यूरिक एसिड को कम कर सकते हैं। और यूरिक एसिड में एंटीऑक्सीडेंट गुण भी होते हैं जो कि आपके शरीर में फ्री रेडिकल से होने वाले नुकसान से बचाव करते हैं, साथ में आपके शरीर में सूजन की जो समस्या है उसको काफी हद तक दूर करते हैं। तो अब बात करते हैं कि नीम की पत्तियों को आप इस्तेमाल किस किस तरीके से कर सकते हैं जो कि आपके यूरिक एसिड को घटाने का काम करता है। बेसिकली नीम की पत्तियों का आप काढ़ा बना सकते हैं। इसके लिए आपको एक मुट्ठी नीम की पत्तियों को आपको लेना है, उनको धोकर साफ कर लीजिएगा और उसके बाद आपको जो दो गिलास पानी एक बड़े बर्तन में आपको गर्म करने के लिए रख देना है और जब वो हल्का गर्म हो जाए फिर उसमें ये धुली हुई जो साफ पत्तियां हैं उन पत्तियों को आपको डाल देना है और आपको इसको उबलने देना है।
आपको इसको तब तक उबालना है जब वो दो गिलास पानी का मतलब एक गिलास रह जाए, मतलब आधा पानी वो रह जाए, तब तक आपको इसको उबालते रहना है। उसके बाद इसे आप उतार लीजिएगा। उतारने के बाद तो ठंडा होने दें। ठंडा होने के बाद हल्का गुनगुना ही इसे छानकर आपको इस्तेमाल करना है। और ये जो काढ़ा है ये स्वाद में भले ही बहुत ज्यादा कड़वा हो, लेकिन आपकी सेहत के लिए और यूरिक एसिड को कम करने के लिए बेहद कारगर होता है। आप इसे सुबह खाली पेट ही इस्तेमाल करें तो बहुत ही चमत्कारिक प्रभाव आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट तरीके से जो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, आप नीम की पत्तों की चटनी बना सकते हैं। आपको नीम की चटनी बनाने के लिए लगभग एक मुट्ठी आपको नीम के पत्ते आपको लेने हैं, उन्हें धोकर आप साफ कर लीजिएगा। और साफ करने के बाद जो सिलबट्टा होता है गांव में, आप सिलबट्टे पर आप उनको अच्छे से आपको पीस लेना है और उसकी आपको चटनी बना लेनी है। और इस नीम की चटनी में आप स्वाद अनुसार काला नमक भी डाल सकते हैं और उसके बाद इसे खाली पेट ही आप इस्तेमाल करें, इससे भी आपको जबरदस्त फायदा होगा। आपका यूरिक एसिड बहुत जल्दी घटना शुरू हो जाएगा। और नेक्स्ट तरीका जो आपको नीम की पत्तियों का इस्तेमाल करना है, नीम की पत्तियों की गोली बनाकर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सब के अलावा आप खाली पेट नीम की पत्तियों की गोली का सेवन कर सकते हैं। ये गोलियां उन लोगों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होती हैं जो नीम की कड़वाहट के चलते उसकी चटनी को या काढ़े को सेवन आसानी से नहीं कर पाते हैं। इन दोनों चीजों के मुकाबले नीम की जो गोलियां होती हैं इनको खाना बहुत ज्यादा आसान होता है। इनको बनाने के लिए सबसे पहले आपको नीम की पत्तियों को साफ कर लेना, धो लेना है। धोने के बाद उनको मिक्सर में उनको अच्छी तरह से पीस लेना है। पीसने के बाद उसमें जो पेस्ट बन जाता है उस पेस्ट से आप छोटी-छोटी गोलियां बना सकते हैं। आप इन गोलियों को सुबह खाली पेट इस्तेमाल करें। आप इसको शहद में डुबाकर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह से जो ये गोलियां हैं ये उन लोगों के लिए काफी ज्यादा अच्छी होती हैं जो काढ़े का या फिर चटनी का इस्तेमाल नहीं करते हैं, वो गोलियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फिलहाल वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है। आप वीडियो के संबंध में कोई अधिक जानकारी चाहते हैं या फिर आप इसके संबंध में और कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं तो आप उसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप मुझे फॉलो करिएगा और अपना सवाल पूछिएगा, वहां भी मैं आपको सेटिस्फैक्टरी आंसर जरूर से दूंगा। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। और यूरिक एसिड के संबंध में मैं पहले बहुत सी वीडियो बना चुका हूं, आप चाहें तो उन वीडियो को देख सकते हैं। दो महत्वपूर्ण वीडियो का जो लिंक है वो आपको एंड स्क्रीन पर दिखाई दे जाएगा, उन वीडियो को आप जरूर से देखिएगा, उसमें बहुत ही अच्छी जानकारी दी गई है जिससे आपका यूरिक एसिड बहुत जल्दी कम होना शुरू हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आज इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ ना कुछ नया सीखा होगा, नया जाना होगा। वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज वीडियो को एक लाइक दें, एक कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो फिर मुलाकात करेंगे एक ऐसी नई इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। मैं डॉक्टर ए के सिंह। इतने आप अपना ख्याल रखें, खुश रहें, सेहतमंद रहें और इस चैनल की अपने फायदे की सभी वीडियोस को देखते रहें। यूरिक एसिड का काल कैसे करें जड़ से सफाया, इसके लिए आप ये ऊपर वाली वीडियो देखें। यूरिक एसिड को घटाने वाले जूस कौन-कौन से होते हैं उसके लिए आप ये नीचे वाली वीडियो जरूर देखें। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक आप सभी को मेरा नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।